कुल मूर्णिं गाइस कैसे आप लोग है यहां से निकलने के पूरी तैयारी हो शकी है साड़े ग्यारा बज गया है यहां पर हम लोग रुके थे कुछ अच्छा ऐसा नजा रहे यहां पर काफे अच्छा है अभी यहां से निकलते हैं अच्छा में रेडी वाई रेडी अच्छा रेडी है जलो कि कि अर्फ्प जिक्जेग करते हुए यह तोड़ा गूम्हें और निकल देंगे फिर मूड्रेश वह तोड़ा बहुत निक्या है झाल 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 यह उपर से कार्स का एक्स्पेरिस देख है और यह देख मेरा अंसमा अलाउड है यहापे स्पीड मीटर लगा है तो आराम से निपलना रहने तो पाइब लग जाएगा पर राइट साइड में सब क्रूज और कसीनो मर बस ताइम कम है तो इस पर ले हम लोग सिर्फ अंजी में ऐसे एक राउंड वाने के लिए अजया अगे देख लें अंदर कैसा है मेरा पॉस्टें है तो में पहली बार थोड़ा एक सेकेंट था देख लेते अंदर राइट साइड में ये सब कसीनो है क्रूज पर बने है यहां पर आपर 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 कसीनो में जैस्टिक प्राइड अगे चान के लिएूंड़ पर आपकर पासे लिए निया है जातकशी यहां पर कुछस्या पर आपर है दोष्भायां से भीया जुकत टा equज़ा भीएडर को आपे आप्राओंड और ंश्या खेड़क से सभायादविसंड बाडर कविश्या तो यहां के बारे में आपके निर्बय बता रहा है कि जहां पे नो पार्किंग का जोन है वहां पे आप गाड़ी के साथ रुक भी नहीं सकते हैं इसका अगर आपको रणींग में बेख करना है और आपने गाड़ी रोक दिया तो आपको फाइन वार्क देंगे ओदर पर आके तुरंट कि गाड़ी रोकी भी यहां पे नो पार्किंग आप लोग अबी भी आया तो नो पार्किंग में गाड़े रुक्काये ही नहीं ग्रैफिक रोल्स का फॉलो करें मेरा मार बीच कुछ ऐसा नजर है अब पेड़ दिखाना पीचिए दर्वीच वाइज निकल रहे हैं जहां से एक बार निकल गये पिर इसके बाद बोट रेश्वर के लिए जा रहे हैं जहां पे के लिए वागी है एक छोटा सा ब्रेक के लिए है यहां पे वड़ापोग खा रहे है यह अभी जो स्टॉल है आज ही उपन हुआ है तो इसका भी आज इन्युक्रेशन कि आजा रहे देटू पे दूसरा इन्युक्रेशन और दूसरा इन्युक्रेशन ना डेवन पे चाहेगा यह क्या लोकेशन बता है बाई यह क्या लोकेशन बता है बाई लोकेशन कांकुन है इजर केपीदा लुकाई अच्छा इसे पूरा आगे तक पूरा पर दूसरा इसे शिंगल है इसे लेने इतब को जाने घाने गा आए मुड़ी रेशोरता इसे लेने इसे लेने का आए यह तर अजिक श्काले वेलिकम तू है और प्रोले गड़ होले घड़ी यह बोले गड़ होले गड़ है है हमारे होटल रूम यह मैं अबूब बाइए यह में बेट इतना बड़ा बेट मिला है चार लोगों के लिए और यह रहा हमारा लगेज पूरा सब पूरा ऐसे बिकरा हुआ है रूम काफी अच्छा मिला है पीछे यह से बाहर का नजारो तो नहीं दीखेगा यहां से सिर्फ शेसो मीटर पर टेमपल है तो काफी अच्छा है तो चलिए फिर अगले मौनिंग में मिलते हैं एक नए ब्लॉग में आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब